प्रणाम, मैं Garima Singh. इस बीच जब चुनावी माहौल था, हालांकि दो राज्यों में ही सत्ता के लिए चुनाव होने थे, लेकिन देश में माहौल चुनावी था और एक जो चीज आपने सबसे ज्यादा सुनी होगी, कुछ शब्दों को जो सबसे ज्यादा सुना होगा, उनमें से चुनावी सौगात, चुनावी गारंटी, और सबसे ज्यादा जो सुना होगा वो सुना होगा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर यानी कि डीबीटी, सीधे खातों में पैसा वोटर के, यानी चुनावी रेवड़ी। और ये चुनावी रेवड़ियां जहां जहां आजमाई गई वहां वहां सत्ता का सुख देती गई। कर्नाटक में आजमाई गई, तेलंगाना में आजमाई गई, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हिमाचल, जहां जहां, जैसा मैंने कहा कि जहां जहां चुनावी रेवड़ियां बटी और चुनावी रेवड़ियों में भी specially DBT, direct benefit transfer, सीधा खातों में पैसा, नो मीडिएटर, तो वहां वहां ये चुनावी रेवड़ी अपना असर दिखाती हुई भी नजर आई। और जो आखिरी मोहर लगाई, जो फाइनल हॉलमार्क लगा दिया सोने के गहने पर, वो लगाया maharashtra ने और झारखंड ने। maharashtra में लाड़की बहना योजना अभी मात्र चार महीना पहले शुरू किया था, महिलाओं को देने थे पंद्रह सौ रुपए, और ये पंद्रह सौ रुपए को अगर बांट लें तो एक दिन में आता है एक महिला के हिस्से पचास रुपए। झारखंड में हेमंत सोरेन ने दिए एक हजार रुपए, वादा किया कि लौटकर अगर आ गए तो पच्चीस सौ देंगे। maharashtra में वादा हुआ था कि लौटकर अगर आ गए तो ये जो पंद्रह सौ मिल रहा है इसको इक्कीस सौ कर देंगे, लेकिन मिल रहा था पंद्रह सौ रुपए और ये हर दिन का बैठता है पचास रुपए। झारखंड में मिल रहा था एक हजार रुपए, हर दिन का बैठता है तैंतीस दशमलव तीन तीन रुपए, तैंतीस रुपए और तैंतीस पैसा। लेकिन ये इतने बड़े गेम चेंजर साबित हुए हैं कि जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए एकनाथ शिंदे, maharashtra के मुख्यमंत्री, तो कहते दिखे कि भाई लाड़की बहना ने बल्ले बल्ले कर दी, लाड़की बहना का सबसे ज्यादा बम्पर फायदा मिलता हुआ दिखा महायुति सरकार को। तो आखिरी जो हॉलमार्क लगा दिया वो maharashtra और झारखंड दोनों ने लगा दिया। हेमंत सोरेन उधर वापसी कर गए ऐतिहासिक, ये महायुति इधर वापसी कर गई ऐतिहासिक। तो अब आज इस पर चर्चा करने का जो मकसद है वो ये है कि आज arvindkejriwal नुमाया हो गए। हालांकि 25 फरवरी तक का कार्यकाल है और अभी दो ढाई महीने बाकी हैं, लेकिन मुख्यमंत्री जो अब नहीं है मुख्यमंत्री, हालांकि बाय डिफॉल्ट मुख्यमंत्री arvindkejriwal ही हैं, आज वो नुमाया हो गए। बड़े प्रोएक्टिव अप्रोच में arvindkejriwal नजर आ रहे हैं पिछले एक हफ्ते से।
सबसे पहले उम्मीदवारों की घोषणा कर दी, सबसे पहले फर्स्ट मूवर 11 उम्मीदवारों का ऐलान हो गया। उसके बाद जो अगला कदम उठाया अरविंद kejriwal ने, उन्होंने क्या किया, ये जो रेवड़ियां अभी तक नीति आयोग के लिए भी अंदर अंडर द डॉक है, आरबीआई के लिए भी अंडर द डॉक है, प्रधानमंत्री के लिए भी अंडर द डॉक है, इसे ग्लैमराइज करते नजर आए अरविंद kejriwal. बाकायदा ये पोस्टर जारी कर दिया अपने सोशल मीडिया के हैंडल पर, रेवड़ी मैन अपने आप को कहते हुए दिख रहे हैं अरविंद kejriwal, रेवड़ी मैन। यहां जनता का पैसा जनता को दिया जाता है और फ्री की रेवड़ियां ऐसे हाथ में लिए हुए नजर आ रहे हैं। और क्या है वो फ्री की रेवड़ियां? मुफ्त बिजली, मुफ्त पानी, मुफ्त शिक्षा, मुफ्त इलाज, मुफ्त तीर्थ यात्रा और मुफ्त बस का सफर। और ये अभियान भी लॉन्च कर दिया, फ्री की रेवड़ी अभियान। बाकायदा रेवड़ी पर चर्चा भी शुरू हो गई और ये हुआ अभी कुछ दिन पहले 22 नवंबर को। तो रेवड़ियां भी ग्लैमराइज होने लगी इस देश में अब। लेकिन आज अरविंद kejriwal जब नुमाया हुए तो उन्होंने दिल्ली के साढ़े पांच लाख बुजुर्गों के लिए भी अपना पिटारा खोल दिया। 10 लाख बुजुर्ग हैं हालांकि दिल्ली में, और ऐलान ये किया कि अभी तक जिन बुजुर्गों को 1000 रुपए वृद्धावस्था पेंशन योजना मिलती थी, अब वो बढ़कर हो जाएगी 2000 रुपए। अगर उम्र है 60 से 69 साल के बीच तो 2000 रुपए महीना मिलेंगे, और अगर 70 से ऊपर की उम्र है तो 2500 रुपए पेंशन मिलेगी दिल्ली के साढ़े पांच लाख बुजुर्गों को। सीधा ट्रांसफर होगा ये पैसा भी दिल्ली के अकाउंट, बुजुर्गों के अकाउंट में। और इसके पहले एक और भी योजना थी, महिलाओं को भी दिए जाने थे पैसे, मुख्यमंत्री महिला सम्मान योजना, ये भी जल्द लागू करने का ऐलान kejriwal ने किया था। 18 से 60 साल की महिलाओं को मिलना था, 50 लाख महिलाएं इसमें लाभार्थी होंगी, ये भी जल्द जारी कर दिया जाएगा, ये भी ऐलान हो गया। और सिर्फ इतना नहीं, रेवड़ी मैन तो खुद को घोषित करते हुए नजर आए ही kejriwal, लेकिन साथ साथ निशाना साधा उस पार्टी पर भी जिससे लड़ाई लड़ रहे हैं, सिर्फ चुनावी नहीं भ्रष्टाचार की भी लड़ाई लड़ रहे हैं, और सारी लड़ाइयां bjp से जो चल रही हैं। तो kejriwal ने कहा कि भाई डबल इंजन की जो सरकार है, bjp पर यह तानाकशी की कि bjp की डबल इंजन सरकार में सिर्फ मिलता है कम 500 से 1000 रुपए की पेंशन बुजुर्गों को, तो डबल इंजन सरकार से नुकसान ज्यादा है। दिल्ली के लोगों के लिए ये आम आदमी पार्टी का सिंगल इंजन ही ठीक है।
तो इस तौर पर पेंशन के जरिए, डीबीटी के जरिए, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के जरिए वो चुनावी बिसात भी सजाते नजर आए और डबल इंजन और सिंगल इंजन में कंपेयर करते हुए भी नजर आए। अब भाई चिंता हुई bjp को भी कि फ्री की पान, फ्री का पानी, फ्री की बिजली, तीर्थ यात्रा, बुजुर्गों को, महिलाओं को बस में फ्री सफर, फ्री की शिक्षा, अब बुजुर्गों की पेंशन भी बढ़ा दी 2000 रुपए उनहत्तर साल तक और सत्तर साल से ज्यादा को ढाई हजार रुपए। तुरंत विजय वीरेंद्र सचदेवा भी नुमाया हो गए bjp के प्रदेश अध्यक्ष। तू, तू डाल डाल तो मैं पात पात। और वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि भाई अब हम पेंशन ऑन डिमांड देंगे। पेंशन ऑन डिमांड में सिर्फ रेजिडेंशियल एड्रेस देना होगा, उम्र का प्रमाण पत्र देना होगा और सीधे बगैर किसी औपचारिकता के बुजुर्गों की पेंशन शुरू हो जाएगी। ये वीरेंद्र सचदेवा ने ऐलान कर दिया, आज bjp के प्रदेश अध्यक्ष है। तो तू डाल डाल और मैं पात पात और गुब्बारा भी फोड़ते हुए नजर आए केजरीवाल के झूठ का। कह रहे हैं केजरीवाल जानबूझकर झूठ बोल रहे हैं, हरियाणा के रहने वाले और नहीं जानते कि हरियाणा में bjp बुजुर्गों को 2750 रुपए देती पेंशन के तौर पर। तो अब भाई कोई दिल्ली को वर्ल्ड क्लास बना रहा था, कोई देश को, देश भी हमारा पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनी गया जिसका डंका पीटा जाता है, हुंकार भरी जाती है, पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था, पर कैपिटा इनकम की भी, प्रति व्यक्ति आय की भी खूब हुंकार भरी जाती है। और ये सब कुछ उस दौर में हो रहा है जब आरबीआई, नीति आयोग से लेकर देश का सुप्रीम कोर्ट और स्वयं देश के प्रधानमंत्री ये कह चुके हैं कि भाई ये जो फ्री के हथकंडे हैं इनसे किसी का भला नहीं होगा। हिमाचल प्रदेश में सुक्खू सरकार, बाकायदा मुख्यमंत्री ने ऐलान किया कि भाई हम पैसा नहीं लेंगे अगले दो महीने तक तनख्वाहों का, मंत्री नहीं लेंगे, मैं नहीं लूंगा, सरकारी अधिकारी नहीं लेंगे और कैबिनेट के मंत्रियों से अलावा अगर विधायक भी चाहें तो छोड़ दें अपना तनख्वाह। कर्जदार है हिमाचल प्रदेश, इतना जबरदस्त। कर्नाटक में खड़गे साहब कहते नजर आए कि पूरा नहीं कर सकते तो वादे मत करो। तो इस सब में लेकिन फायदा बहुत है, फायदा बहुत है और फायदा है सत्ता का। तो ऐसे में जरा ये दो बयान सुनिए कि कैश फॉर वोट आसान कर देता है क्या सत्ता का रास्ता।
दिल्ली में 60 साल से उनहत्तर साल तक के बुजुर्गों को दो हजार रुपये पेंशन मिलती है महीना, और 70 साल और 70 साल से ऊपर के बुजुर्गों को ढाई हजार मिलती है। पहले ये डेढ़ हजार होती थी। तो जो डबल इंजन है वहां पे पाँच सौ छह सौ रुपये मिलती है, और जहां सिंगल इंजन है वहां पे ढाई हजार रुपये महीना मिलती है। तो डबल इंजन की सरकार चुनने में बहुत नुकसान है। आप आम आदमी पार्टी के इंजन के साथ ही जारी रखिए, अच्छा चल रहा है सब कुछ। तो मैं फिर से दिल्ली के सभी बुजुर्गों को बधाई देना चाहता हूं।
त्याच्यामध्ये लाडली बहीण हा एक इश्यू त्याच्यामध्ये दिसतो. करत न करत एक धार्मिक त्याला अँगल देण्याचा प्रयत्न काही प्रवृत्तीने केला, त्याचाही फैलाव असावा असं थोडं दिसतं. पण हे एक जे चर्चा केली जाते की समाजाच्या काही घटकांनी एकत्रित येऊन मतदानामध्ये एक वेगळा दृष्टिकोन घ्यावा असं की.
sharad pawar इस पर मोहर लगाते हुए दिखे, एकनाथ शिंदे ने भी इस पर मोहर लगाई। और ये उस राज्य में हुआ जहां पर राजकोषीय घाटा तकरीबन साढ़े सात लाख करोड़ का तो कर्ज है और राजकोषीय घाटा तीन प्रतिशत का जो डेंजर मार्क है, खतरे का निशान है, उसके ऊपर पहुंच गया। और वित्त मंत्री अजीत पवार ने कहा कि भाई आगे घोषणाएं मत करो क्योंकि हम पैसा नहीं दे सकते। हिमाचल की स्थिति मैंने आपको बताई ही, कर्नाटक में खड़गे साहब क्या कहकर आ गए मैंने बताया ही। तो खैर, लेकिन इसकी चिंता सत्ता की चिंता के सामने थोड़ी छोटी हो जाती है, सत्ता सर्वोपरि। तो ऐसे में क्या है आज का Sabse Bada Sawal आपके सामने रखते हैं। पैसे फेंको, तमाशा देखो और चुनाव लड़ना सीखो। जीतना है चुनाव तो फिर हर पार्टी चलेगी पैसे वाला दांव।